नमस्कार, मैं हूं अमित पालित और इस वक्त स्टूडियो में मेरे साथ मेरे सहयोगी हुसैन रिजवी हैं। और आपको बता दें कि युद्ध का आज तेरहवां दिन है और तेरहवें दिन की हम शुरुआत इस बात से कर रहे हैं कि हो सकता है कि जो लोग फंसे हुए थे, कल जो एक कॉरिडोर खोलने की बात हुई थी उससे जो लोग निकल नहीं पाए थे, हो सकता है कि आज वो निकल पाएंगे जहां जहां युद्ध जारी है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें कि जो हलचल है, थोड़ी जो राहत की खबर भी आपको देती है कि रूस आज ह्यूमन कॉरिडोर के लिए सीज फायर करने को तैयार हो गया है। आज भारतीय समय के मुताबिक दिन में करीब साढ़े बारह बजे से रूस सीज फायर करेगा और इस दौरान कीव, चेर्निव, सुमी, मारियापोल और नेवेनेजिया में फंसे हुए लोगों को बाहर निकाला जा सकेगा। और यह खबर यूक्रेन की मीडिया के हवाले से आ रही है।
कीव इंडिपेंडेंस के मुताबिक यूएन में रूस के प्रतिनिधि वेस्ली ने संयुक्त राष्ट्र को बताया कि आज से सीज फायर की शुरुआत होगी। खासतौर से सुमी वो इलाका है जहां पर बहुत सारे भारतीय भी फंसे हैं और उनको निकालने की बात हो रही है, जिसके लिए ह्यूमन कॉरिडोर का रास्ता कल की बातचीत में साफ हुआ था और आज दोपहर साढ़े बारह बजे सीज फायर होगा, जिसके बाद वहां से लोगों को निकालने का काम शुरू होगा।
तो आपको बता दें कि यह एक बहुत ही राहत भरी खबर है कि तेरह दिन में, और यह बड़ी खबर भी है क्योंकि तेरह दिन में ऐसा हो रहा है कि लगातार दूसरे दिन यानी कि बारह तारीख को पहले बात यह सामने निकल कर आई थी कि ह्यूमन कॉरिडोर के जरिए यानी कि जो पैसेज दिया जाएगा उसके जरिए लोगों को बाहर निकाला जा सकता है। तो आपको बताते हैं आखिरकार फिलहाल कहां पर क्या जारी है, लड़ाई कहां कहां हो रही है, इसको समझ लीजिए। मारियापोल, मारियापोल जो कि दोनेत्स्क का इलाका पड़ता है, यहां पर लड़ाई जारी है, यहां से लोगों को निकाला जाना है, जिसको लेकर लगातार यहां के मेयर ने भी बात की थी कि रूस की ओर से कि यहां सीज फायर की जाए, जिससे कि वहां पर जो लोग फंसे हुए उनको निकाला जाए। यहां पर आपको बता दें करीब करीब दो लाख लोग फंसे हुए हैं और इसके साथ ही वोलनखोवा एक जो शहर है इसके ठीक इसके ऊपर आता है, यहां पर भी करीब पंद्रह से बीस हजार लोग फंसे हुए हैं जिनको बाहर निकालना है। इसके साथ ही खार्किव के पास भी कई लोग ऐसे फंसे हैं जिनको अभी तक निकाला नहीं जा सका है, उनको भी निकाला जाएगा। सुमी एक बहुत इंपॉर्टेंट इलाका है क्योंकि सुमी में बताया जा रहा है जो अभी तक लोग वहां पर फंसे हुए हैं, करीबन यहां पर आठ सौ के करीब भारतीय हैं और कल उनमें से कई लोगों को तो बस में बिठाया गया था, दो सौ लोगों को, लेकिन बस में बिठाने के बाद फिर से उनको वापस उतार दिया गया, वहां के फोर्सेस ने आने नहीं दिया, जिसके बाद कल जेलेंस्की से भी बातचीत हुई थी। कीव और कीव पे तो नहीं है, लेकिन कीव के आसपास के जो कुछ शहर हैं जिसमें इरपिन जैसे बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां से लोग बाहर निकलना चाहते हैं, उनको भी एक ह्यूमन कॉरिडोर चाहिए यानी कि फ्री पैसेज चाहिए। और चेर्निव जो कि कीव से थोड़ा इस तरफ आता है यानी कि नॉर्थ वेस्ट की तरफ ऊपर जो जगह है, और चेर्निव से भी बताया जा रहा है कई लोगों को बाहर निकाला जाएगा। तो कुल मिलाकर आप देख लीजिए कि अभी ये कुछ वो शहर हैं जहां से लोगों को निकाला जाना है और जब ये सीजफायर होगा तो सीजफायर के दौरान एक ह्यूमन कॉरिडोर बनाया जाएगा। ह्यूमन कॉरिडोर का आप समझ सकते हैं कि ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर हम जिसको कहते हैं, माफ कीजिएगा, ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर ये होता है कि जिसके जरिए जैसे कि रेड क्रॉस है या फिर जो एनजीओज होते हैं उनके जरिए लोगों को बाहर निकाला जाता है। इसमें कोई फोर्स नहीं हो सकती, बस इतना रहेगा कि कोई भी अटैक नहीं होगा। और, और आपको फिर से हम जरा मैप दिखाते हैं जिससे आप समझ में।
और ये ये पूरा इलाका जो है ईस्टर्न एरिया है अमित, यूक्रेन का, जहां पर इस वक्त सबसे ज्यादा गंभीर हालात हैं।
बिल्कुल।
मारियोपोल, सुमी, कीव और चेर्निहीव, इसमें सबसे ज्यादा जो चिंता भी हमारे देश के एतबार से है वो है सुमी को लेकर के, जहां पर करीब 800 भारतीय छात्र हैं। ये ये इनको निकालना बहुत एक हमारे लिए बहुत बड़ा सिरदर्द है।
बिल्कुल।
और इस बीच एक बड़ी खबर आपको बता दें, सीज फायर के ऐलान के बाद अब सुमी में फंसे 700 से 800 भारतीय छात्रों को जल्द वापस लाने के रास्ते बन रहे हैं। जो प्लान पहले आया था उसके मुताबिक भारतीय छात्रों को रूस के बेलगोरोद ले जाकर वहां से फिर एयर इंडिया के जरिए, भारतीय विमान के जरिए उनको इंडिया लाया जा सकता था। सुमी में फंसे भारतीयों की स्थिति बहुत खराब है। इन छात्रों ने कई वीडियोस के जरिए अपनी हालात बताई, सरकार से गुहार लगाई। इस बीच पीएम नरेंद्र मोदी ने कल रूस के राष्ट्रपति पुतिन और यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की से भी बात करके ये जो सुमी में फंसे फंसे हुए भारतीय छात्र उनका मुद्दा उठाया था। और आज जो सीज फायर होगा उसके बाद इन छात्रों के लिए भी राहत भरी खबर आ सकती है। मनीष प्रसाद हमारे डिफेंस एडिटर इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मनीष, क्या अपडेट है? साढ़े बारह बजे जो सीज फायर होना है आ, उसको लेकर के क्या अपडेट है आपके पास, और जो भारतीय छात्र हैं उनके बारे में क्या स्थिति मिल पा रही है, और क्या आज उनको निकाल पाने का काम पूरा कर लिया जाएगा?
हुसैन, दो रूट हैं, इन दोनों रूटों के जरिए इनको निकाला जाएगा। और जो इस समय सूमी में फंसे जितने भी भारतीय मूल के छात्र हैं और खासतौर पे जो इस समय जो कल करीबन तीन से चार बसेस लेकर वहां पर अलग अलग हॉस्टल्स में पहुंचे थे, यानी कुल मिला के जो बसों की संख्या है इस समय सूमी में करीबन 20 से 25 के लगभग है। ये सभी कवायद इसलिए चल रही है ताकि जो भारतीय वहां पर है उनको निकाला जा सके। जो पैसेज तैयार किया गया है उस पैसेज में सबसे बड़ी चुनौती इस बात की है कि Russia इस बात को कह रहा है कि वो सीजफायर का पालन कर रहा है और वो एक ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर के तौर पर भारतीयों को जाने की, सिर्फ भारतीय ही नहीं बल्कि वो तमाम जो उस समय नागरिक वहां पर हैं उनको जाने के लिए सीज फायर करता है और कोई भी फायर नहीं करेगा। लेकिन उसके बावजूद भी इस समय पूरा यूक्रेन इतना हौच-पौच है जहां पर अलग-अलग तरीके से, चाहे इंटरनेशनल आर्मी के तौर पर या फिर यूक्रेनियंस के तौर पर, आमने सामने की लड़ाई अलग-अलग जगहों पर हो रही है। तो इसीलिए सूमी में फायरिंग नहीं होती, लेकिन उसके आसपास के इलाकों में होती है, जिसकी वजह से सीज फायर का उल्लंघन करते हुए और जो यूक्रेनियन फोर्सेज हैं, जैसे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने भी इस बात को कहा था।
बिल्कुल। बिल्कुल मनीष, तो थोड़ा हमें इंतजार करना होगा, देखते हैं क्योंकि कल जिस तरह से पहले बात हुई थी कि सीजफायर हो रहा है, ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर बनाया गया है जिसमें बसों में बैठ भी गए सुमी में, आप सोचिए कि भारतीय छात्र, लेकिन उनको उतार दिया गया, वहां की फोर्सेस ने बोला नहीं आगे बमबारी हो रही है, हम आपको जाने नहीं दे रहे, जबकि वहां पर बमबारी नहीं हो रही थी उस वक्त।
और।
लेकिन आपको पता है एक और बड़ी खबर इस वक्त आ रही है, यूक्रेन के खार्किव में न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर पर हमला हुआ है और न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर पर हमले की खबर बताई जा रही है। आईएईए अभी तक रेडिएशन की कोई खबर नहीं, इनका कहना है कि जो इंटरनेशनल बॉडी है जो एटॉमिक एनर्जी और साथ ही साथ इनसे जो न्यूक्लियर प्लांट है इसको लेकर वो नजर रखती है, तो उनका तो कहना है कि फिलहाल कोई भी रेडिएशन नहीं हुआ है, लेकिन रिसर्च सेंटर पर हमले की फिलहाल बात आ रही है। और कल आपको याद होगा कि कल हमने आपको खबर बताई थी किस तरह से रूस ने यह कहा है और एक जो मीडिया में इस वक्त खबर चल रही है कि कई ऐसे ठिकाने हैं यूक्रेन में जिसको फंड किया है अमेरिका ने, वहां पर न्यूक्लियर रिसर्च के लिए अलग अलग लैब्स बनाए गए हैं, तो यह खबर भी सामने आई थी।
लेकिन राहत भरी खबर यह है कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी की तरफ से बात कही गई है कि कोई रेडिएशन अभी तक नहीं हुआ है, मतलब किस तरह का नुकसान उससे नहीं होगा।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।